दोस्तों, जब भी महिलाओं के इस तरीके से दाढ़ी मूछ पे ज़्यादा मात्रा में बाल निकल आते हैं तो ये महिलाओं की सुंदरता को कम कर देते हैं, देखने में बहुत ज़्यादा ख़राब लगते हैं। और जब भी हम लोग इसको पार्लर जाते हैं निकलवाने के लिए, वैक्स करवाते हैं या थ्रेडिंग करवाते हैं तो हमारा पैसा भी बर्बाद हो जाता है, साथ ही समय भी बर्बाद हो जाता है। तो आज लेकर आए हैं इसको हटाने का घरेलू नेचुरल तरीका, जिससे आप घर की चीज़ों से ही इसको आसानी से हटा सकते हैं। और इसको अगर एक बार आप लगा लेंगे तो दोबारा आपके बाल बिल्कुल भी नहीं आएँगे। तो इसको हटाने के लिए आपको ले लेना है यहाँ पर चीनी। चीनी को आपको एक चम्मच लगभग इस तरीके से खल में डाल देना है। इसके बाद में आपको ले लेना है फिटकरी। फिटकरी का आपको इस तरीके से एक छोटा सा टुकड़ा ले लेना है। दोनों चीज़ों को इसी में डाल के और आपको इसको अच्छे से कूट के तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर आपको इसको बारीक नहीं कूटना है, सिर्फ दरदरा सा पाउडर बना लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने दोनों चीज़ों को अच्छे से तोड़ के तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड, ये हम बनाने वाले हैं घरेलू रेमेडी, जिससे आपकी त्वचा में कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। और साथ ही अगर आप इसको एक बार लगा लेंगे तो आपके दोबारा बाल कभी भी नहीं आएंगे। तो इस तरीके से आपको इसको कूट लेना है और किसी भी चम्मच में इस तरीके से निकाल लेना है। इसके बाद में आपको ले लेना है नींबू। नींबू आपको ज़रूर लेना है, क्योंकि जो नींबू होता है जो बालों की जड़ें होती हैं उसको कमज़ोर करता है। तो इस तरीके से आपको आधे नींबू का रस इसमें डाल देना है। नींबू डालने के बाद में आपको ले लेना है यहाँ पर शहद। शहद आपको लगभग आधा चम्मच इस तरीके से डाल देना है। यहाँ मैंने सभी चीज़ों को डाल दिया है। इसके बाद में आपको क्या करना है, इसको आग पे रख के हल धीमी आंच पे हल्का हल्का मेल्ट कर लेना है। जैसे ही आप इसको आग पे रखेंगे तो जैसे ही इसमें आंच लगेगी तो आप देखेंगे इसका कलर चेंज होने लगेगा, क्योंकि जो चीनी है ये पिघलने लगेगी, तुरंत ही अपना कलर चेंज कर देगी। इसको आपको पकाना नहीं है, बस इतना पकाना है कि जो भी चीज़ें हमने डाली हैं अच्छे से घुल जाएं। जैसे ही घुल जाएंगी तो आप देखेंगे जो इसका कलर है वो भी चेंज हो जाएगा, साथ ही ये लिक्विड की तरह बन के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने छोटा चम्मच लिया हुआ था जिससे कि ये बाहर की ओर निकल रहा था। तो जब भी आप इसको बनाएं तो थोड़ा सा बड़ा चम्मच लें, क्योंकि नींबू की वजह से इसमें काफ़ी ज़्यादा झाग बनता है। तो इस तरीके से आपको इस रेमेडी को बना के तैयार कर लेना है। तो यहाँ मैंने गैस को बंद कर लिया है। इसके बाद में आप इसको ठंडा कर लीजिए, आपको गर्मा गर्म बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ठंडा हो चुका है और इसने अपना कलर भी बदल लिया है, साथ ही काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा भी हो चुका है। तो इसको हम इस्तेमाल करने वाले हैं जब भी हमारे चेहरे में इस तरीके से दाढ़ी, मूछ या चेहरे में कहीं भी अनचाहे बाल निकल आते हैं, देखने में बहुत ज़्यादा ख़राब लगते हैं। और जब भी हम लोग वैक्स वगैरह करवाते हैं तो हमारा पैसा भी बर्बाद हो जाता है, साथ ही इसमें साइड इफ़ेक्ट भी हो जाता है, दाने वगैरह भी निकल आते हैं। तो जब आप इसको लगा के इस तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो आपके बाल भी निकल आएँगे और आपके त्वचा पे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं करने वाला है। तो इस तरीके से आपको जहाँ भी चेहरे में बाल हो वहाँ पर आप इसको लगा लीजिए। लगाने के बाद में आपको इसको थोड़ी देर के लिए सूखने के लिए छोड़ देना है। आपको बहुत ज़्यादा नहीं सुखाना है, बस हल्का हल्का इसको सुखा लेना है। तो यहाँ मैंने 10 मिनट के लिए इसको छोड़ दिया था। आप देख सकते हैं ये हल्का हल्का सूख चुका है। इसके बाद में आपको क्या करना है, उंगली की मदद से आपको कुछ इस तरीके से उल्टा साइड आपको करना है। जैसे आप इस तरीके से करेंगे तो जो आपके बाल होंगे आसानी से जड़ से निकल के आ जाएँगे। आपको यहाँ पर ध्यान से देखना है, कुछ इस तरीके से आपको उंगली की मदद से अपोजिट साइड इस तरीके से उंगली को ले जाना है। तो इस तरीके से आप इसको जैसे ही हफ़्ते में दो से तीन बार लगाएँगे तो जो भी आपके बाल होंगे जड़ से निकल के आ जाएँगे और दोबारा बाल बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जहाँ भी इसको लगाया हुआ था रेमेडी को अच्छे से इस तरीके से उंगली से कर लिया है। इसके बाद में आप ले लीजिए टिश्यू पेपर या कॉटन का कपड़ा और इस तरीके से आपको साफ कर देना है। फ्रेंड, अगर आप इस तरीके से अपने चेहरे के अनचाहे बालों को निकालेंगे तो होगा क्या, जब इस तरीके से बाल निकालते हैं तो बाल जड़ से निकल के आ जाते हैं और जैसे धीरे धीरे इसको तीन से चार बार रेमेडी को लगाएँगे तो आपके सारे बाल निकल के आ जाएँगे और दोबारा बाल बिल्कुल भी नहीं उगेंगे। तो इस तरीके से आप इस रेमेडी को पूरे चेहरे में कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने चेहरे के अनचाहे बालों को आसानी से घर पर ही निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा बाल निकल के आ गए हैं। तो इस तरीके से आपको इसको टिश्यू पेपर से साफ़ करने के बाद में ले लेना है कोई भी कॉटन का कपड़ा और उसको हल्का सा गीला करके आपको अच्छे से साफ़ कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो चेहरा हमारा है काफ़ी अच्छे से साफ़ हो गया है। पहले इसमें काफ़ी ज़्यादा बाल थे, काफ़ी बाल एक ही बार में निकल के आ चुके हैं। तो इस तरीके से आप भी घर बैठे इस रेमेडी को बना के अनचाहे बालों को आसानी से निकाल सकते हैं। अगर आपको आज की ये टिप्स पसंद आई हो तो एक लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना।